आज दिल्ली की मुख्यमंत्री आतीशी को सीम पद की शपत थल दिये हुए दो दिन हो गए है मुख्यमंत्री आतीशी ने सीम पद की बागदोर संभाल ली है सीम पद की कमान सभालने के बाद आतीशी आज पहली बार दिल्ली सचीवाले पहुंची लेकिन सीम आतीशी दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री और आमादमी पार्टी के सयोजक अरविंद के जुवाल की कुरसी पर नहीं बैठी आपको बता दी सीम आतीशी सचीवाले में अपनी एक कुरसी लेकर पहुंची और वो उसी कुरसी पर बैठी जो की सफेद रंकी है उनकी कुरसी के साथ ही दिल्ली के पूर्व सीम आरविंद के जुवाल के लाल रंकी कुरसी रखी हुई है सीम आतीशी ने कहा आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कारभार संभाल लिया है आज मेरे मन की वैसी ही व्यता है जो की भरत जी की थी जिस तरह से भरत जी ने भगवार श्री राम के खडाओं रख कर काम किया वैसे ही मैं अगले चार महीने मुख्यमंत्री का पत संभा सीम आतीशी ने कहा पिछले दो साल से बीजेपी ने अर्वेंद के जिवाल पर कीचड उच्छालने में कोई कसर नहीं छोड़ी छे महीने के लिए उन्हें जेल में डाला कोट ने भी कहा कि अर्वेंद के जिवाल को एजनसी ने दुर्भावना से ग्रफतार किया है आतीशी कर्विंद के जिवाल जी की अकुर्सी यहीं रहेगी यहां पर काबिले गौर है कि आप नेता आतीशी ने के सितंबर को सीम पत्किश्वपत ली थी और मंत्री मंडल का गठन किया जिसके बाद आज आतीशी पहली बार दिल्ली सचवाले पहुंची थी मैंने दिल्ली के मुक्हमंत्री का कार्यभा समभाला है जिम्मेदारी समभाली है आज मेरे मन की वो ही व्यता है जो भरत जी की थी जब भगवान श्रीराम 14 वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन समभालना पड़ा जिस तरह भरत जी ने चौदा साल तक भगवान श्री राम की खणाओ रखकर अयोधिया का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओंगी भगवान श्री राम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास विकार किया इसी लिए हम भगवान श्री राम को मरियादा पुर्शूर्तम कहते हैं उनकी जिन्दगी हम सब के लिए मरियादा और नेतिक्ता की एक मिसाल है बिलकुल उसी तरहा अर्विंद केजरीवाल जी ने इस देश की राजनीती में मरियादा और नेतिक्ता की एक मिसाल कायम की है पिछले दो साल से भारतिय जन्ता पार्टी ने अर्विंद केजरीवाल जी पर कीच़ और उच्छालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमे लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा चब अर्विंद केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई है शायद कोई भी और नेता होता तो मुक्यमंत्री की कुरसी पे बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुक्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूँगा जब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते हैं और उन्होंने मुक्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया लेकिन दिल्ली के मुक्यमंत्री की कुरसी ये कुरसी अर्विंद के इजरीवाल जी की है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव हैं दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ, अपने आशिरवाद के साथ, अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरिवाल जी को मुख्यबंतरी की कुरसी पर बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी, अर्विन केजरिवाल जी का इंतसार करेगी देश और दुरियां की और भी बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जर्बूर करें